मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज है 22 मई। 22मई2021 से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं प्लस स्टैटिक जीके और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं आपको दिए जाएंगे। दोस्तों अगर लास्ट तक बने रहते हैं तो लास्ट में एक ऐसा टॉपिक लिया जाता है जो आपके सारे एग्जाम्स के लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों वही आपके डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों यह सेशन जो होता है सुबह सात बजे आपके सारे एग्जाम्स के लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण होता है। जो बच्चे रेगुलर हैं वह तो रेगुलर हैं ही। दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपने दोस्तों को भी शेयर करके यहाँ पर उनको जोड़ने की कोशिश किया करें, जिससे कि हम और भी क्लासेस आपके लिए स्टार्ट कर सकें बिल्कुल फ्री में। तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना आपके हाथ में है। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में ई वाई इंडेक्स में भारत किस स्थान पर रहा है? ई वाई इंडेक्स क्या होता है, पहले ई वाई के बारे में जानते हैं। ई वाई का मतलब हो गया अर्न्स एंड यंग। क्या बोले दोस्तों? Ernst and Young. Ernst and Young का जो हेडक्वार्टर है वो लंदन यानी कि यूनाइटेड किंगडम यानी कि इंग्लैंड में है। दोस्तों यह अच्छे ऊर्जा की बात हुआ है। ई वाई इंडेक्स में भारत किस स्थान पर रहा है? तो ई वाई इंडेक्स जो है दोस्तों ये एक अच्छे ऊर्जा यानी कि जो फोटोवोल्टिक एनर्जी होती है यानी कि पीवी यानी कि सौर फोटोवोल्टिक एनर्जी, जो ऊर्जा कभी खत्म नहीं होती, जैसे सन, सन की लाइट है, क्या अभी कभी खत्म होगा? अगर खत्म हुआ तो पूरी धरती विनाश हो जाएगा, पूरे धरती का। क्या पानी जो विंड एनर्जी कभी खत्म हो सकता है? अगर हुआ तो धरती पूरी खत्म हो जाएगी। विंड एनर्जी क्या कभी खत्म हो सकती है? नहीं दोस्तों। लेकिन कोयला एनर्जी, कोयले से जो एनर्जी प्राप्त होते हैं, जो हमें पेट्रोलियम से एनर्जी प्राप्त होते हैं, ये क्षय एनर्जी बोलते हैं इसे। और अक्षय एनर्जी का जो इंडेक्स है वह ई वाई ने निकाला हुआ है। ई वाई का मतलब अर्न्स एंड यंग एक कंपनी है, इसका हेडक्वार्टर लंदन में है दोस्तों। इसमें यह बताया गया है कि भारत जो है इस साल दोस्तों तीसरे स्थान पर है, पिछले साल से एक पायदान ऊपर आया है। पिछले साल भारत चौथे स्थान पर था, इस साल भारत तीसरे स्थान पर है दोस्तों। पहले स्थान पर कौन है? अमेरिका दोस्तों। दूसरे स्थान पर चीन है, याद रखेंगे दोस्तों। चीन के बारे में जितना हम आपको बताए हुए हैं सब कुछ आप लिखेंगे दोस्तों। तो भारत ने अभी हाल ही में अमेरिका द्वारा आयोजित हुआ था एक जलवायु शिखर सम्मेलन, उसमें भारत ने कहा था कि 2030 तक जो अच्छे एनर्जी होते हैं जैसे सन एनर्जी, विंड एनर्जी और आपका टाइड एनर्जी, इन सब की जो विद्युत क्षमता है उसको स्थापित करने के लिए 450 गीगावाट स्थापित करने में प्रतिबद्ध हो जाएगा। यह बात कहा था अमेरिकी द्वा-, अमेरिका द्वारा आयोजित जलवायु शिखर सम्मेलन में भारत ने कहा था। कब तक कर लेगा भारत? 2030 तक दोस्तों। यह भी चीज याद रखेंगे दोस्तों आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों हाल ही में एशिया प्रशांत में दूसरा सबसे बड़ा बीमा प्रौद्योगिकी बाजार कौन सा देश बना है दोस्तों? यह भी हमारा प्यारा भारत ही बना है दोस्तों, याद रखेंगे। अच्छा, पहले स्थान पर कौन है दोस्तों? एशिया प्रशांत जो पैसिफिक आपके जो बीमा प्रौद्योगिकी बाजार है एशिया प्रशांत में, उसमें पहले स्थान पर चीन है, याद रखेंगे दोस्तों। हम चलिए आपको कुछ सारी तथ्य बताते हैं इसके बारे में दोस्तों। एस एंड पी यह जो तथ्य जारी हुआ है एशिया प्रशांत में जो बीमा प्रौद्योगिकी बाजार का जो तथ्य जारी हुआ है, जो इंडेक्स से निकाला गया है, इसमें भारत दूसरे स्थान पर है। यह इंडेक्स निकाला जाता है एस एंड पी, जो कि अमेरिका की एक कंपनी है दोस्तों, ग्लोबल मार्केटिंग जो रेटिंग्स देती है, इंटेलिजेंस कंपनी है दोस्तों। इन्होंने बताया है बहुत सारे आंकड़ों के अनुसार भारत एशिया प्रशांत में दूसरा सबसे बड़ा बीमा प्रौद्योगिकी बाजार बना है। भारत कुल पूंजी का 3.66 यानी कि 35, 3.66 अरब डॉलर यानी कि 35% हिस्सेदारी रखता है। कहाँ पे? अपने एशिया पैसिफिक क्षेत्र में। जैसे कि एशिया में बहुत सारे कंट्रीज हैं, लगभग इक्यावन से लेकर बावन तिरपन कंट्रीज हैं दोस्तों। एशिया के बारे में फुल वीडियो हम बनाए हैं, कॉन्टिनेंट्स के सारे वीडियो बने हैं, प्लेलिस्ट में आके आप देख सकते हैं दोस्तों। इसमें पहले स्थान पर कौन रहा है तो बता देंगे चीन रहा है, दूसरे स्थान पर भारत रहा है दोस्तों। भारत और चीन मिलाकर अपैक ए पी ए सी, इसको शॉर्ट फॉर्म में जो एशिया पैसिफिक क्षेत्र है इसको अपैक बोलते हैं, ए पी ए सी बोलते हैं। तो एशिया पैसिफिक क्षेत्र में भारत और चीन की हिस्सेदारी जो है दोस्तों 78% है, यानी समझ सकते हैं बहुत बड़ा, दो देश मिलाकर ये दो देश ना होते तो एशिया किस स्थान पे होती आप अनुमान लगा सकते हैं। तो याद रखेंगे यही दो देश जो है दोस्तों बीमा प्रौद्योगिकी को आकर्षित करते हैं बहुत ही ज्यादा, तो याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में कैम्ब्रिज के डीएनए अनुक्रमण के अग्रदूतों ने कौन सा पुरस्कार जीता है? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा पुरस्कार इन्होंने जीता है और किसने जीता है? तो पहले यह पता होना चाहिए कि कौन सा पुरस्कार जीता है कैम्ब्रिज के जो रसायनज्ञ हैं दोस्तों। तो बता देंगे इन्होंने जीता है फिनिश मिलेनियम टेक्नोलॉजी पुरस्कार, याद रखेंगे फिनिश मिलेनियन, मिलेनियम टेक्नोलॉजी पुरस्कार दोस्तों। दोस्तों यह किसने जीता है तो बता देंगे दो ब्रिटिश रसायनज्ञ हैं जिन्होंने एक सुपर फास्ट डीएनए अनुक्रमण तकनीक विकसित की है जिसने क्रांतिकारी स्वास्थ्य सेवा का मार्ग प्रशस्त किया है। उन्हें फिनलैंड के नोबेल विज्ञान पुरस्कार के पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के प्रोफेसरों शंकर बालासुब्रमण्यम और डेविड क्लेर, क्लेनरमैन, याद रखेंगे कौन कौन से दो शख्स हैं, शंकर बालासुब्रमण्यम और डेविड क्लेनरमैन ने मानव जीनोम को अनुक्रमित करने के लिए 27 वर्षों में मानव जीनोम को अनुक्रमित करने के लिए तेज और सस्ता तरीका बनाने की बात की है, यानी कि उस पर काम करना इन्होंने स्टार्ट कर दिया, लगभग पूरा भी हो चुका है। इस वजह से उनको वन मिलियन यूरो मिलियम टेक्नोलॉजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोस्तों याद रखेंगे, इस पुरस्कार के बारे में हमने आपको बताया, यह पुरस्कार 2004 में स्थापित किया गया था। दोस्तों याद रखेंगे, लोगों के जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं ऐसे पुरस्कार दोस्तों याद रखेंगे, जिन्होंने ऐसा कुछ सिचुएशन क्रिएट किया जो कि लोगों की जीवन की गुणवत्ता को बढ़ा देता है, उनको यह पुरस्कार से नवाजित किया जाता है दोस्तों। तो इस समय कोविड नाइन्टीन के कंडीशन में इन्होंने बहुत अच्छा कारनामा किया है, जीनोम का खोज किया है, इस वजह से इनको इस पुरस्कार से नवाजा गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में भारत की कौन सी कंपनी 3.5 अरब डॉलर के सौदे में सॉफ्ट बैंक समर्थित एनर्जी खरीदेगी? तो बता देंगे कौन सी ऐसी कंपनी है, तो बता देंगे अदानी समूह दोस्तों। कौन सा समूह? अदानी समूह। अदानी समूह दोस्तों आपको बताते हैं इसके बारे में सब कुछ। पहले यह जान लेते हैं अदानी समूह क्या है। अदानी समूह के जो संस्थापक है दोस्तों गौतम अडानी हैं, याद रखेंगे। और अदानी समूह की स्थापना जब हुई थी, कब हुई थी? तो बता देंगे 20 जुलाई 1988 को। 20 जुलाई 1988 को हुई थी दोस्तों। अदानी समूह का जो मुख्यालय है दोस्तों अहमदाबाद है, अहमदाबाद, अहमदाबाद में है, याद रखेंगे मित्रों, है ना, अहमदाबाद में है दोस्तों। यहाँ पे भारतीय अच्छी अक्षय ऊर्जा, जो अक्षय ऊर्जा होती है, जो खत्म नहीं होते हैं, अक्षय ऊर्जा company, Adani group energy limited, SoftBank group corp समर्थित, यानी कि आप समझ सकते हैं दोस्तों यह एक बैंक है, सॉफ्ट बैंक है, एसबी से बोलते हैं, एसबी इसका फुल फॉर्म है। एनर्जी होल्डिंग्स लिमिटेड को 3.5 बिलियन डॉलर के उद्यम मूल्य में खरीदेगी, यह बात कही गई दोस्तों। जितने भी इससे जुड़े हुए, जैसे सॉफ्ट बैंक ग्रुप भी एक कैपिटल लिमिटेड कंपनी ही है, उससे भी 80% हिस्सेदारी यह खरीदेगी। कौन दोस्तों? अदानी समूह, याद रखेंगे। और एक कंपनी दोस्तों जो कि ग्लोबल लिमिटेड है, उससे भी यह एक कह लीजिए कि एनर्जी खरीदने का लिए पूरा का पूरा पैसा ये चुकता कर चुकी है, लगभग 80% एनर्जी दोस्तों, याद रखेंगे, है ना, 80% हिस्सेदारी यानी कि पूरा यह खरीदने वाली है दोस्तों। यहाँ पे अदानी समूह के बारे में हमने आपको सब कुछ बता दिया दोस्तों। अपेक्षित समय सीमा से 4 साल पहले 25 गीगावाट के अपने लक्षित अक्षय पोर्टफोलियो को प्राप्त करने के लिए भी यह प्रतिबद्ध होगी, यह बात भी आप याद रखेंगे दोस्तों। जितनी बातें हम आपको बताते रहते हैं आप जरूर से जरूर उसको नोट किया करिए, क्योंकि वहां से भी क्वेश्चन बनने के बहुत सारे चांस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने भारत में शीर्ष प्रकाशकों के साथ न्यूज शोकेस जारी किया है? हम आपको यहाँ पे सब कुछ बताएंगे। पहले तो यही यह भी बताएंगे न्यूज शोकेस कौन है और भारत के ऐसे शीर्ष प्रकाशक कितने हैं जिनके साथ यह कंपनी जो है समझौता की है। तो यह कौन सी कंपनी है पहले तो बता देंगे गूगल है दोस्तों। गूगल ने दोस्तों भारत में शीर्ष प्रकाशकों के साथ न्यूज शोकेस जारी किया है। शोकेस दोस्तों, शोषक नहीं शोकेस बोलते हैं। शोकेस एक तरह का न्यूज है दोस्तों, हम आपको बताते हैं। पहले ये जान लेते हैं जो शीर्ष प्रकाशक मतलब क्या हो गया। शीर्ष प्रकाशक मतलब जैसे कि दोस्तों न्यूज एंकर्स, न्यूज जितने भी न्यूज चैनल्स वगैरह चलते हैं हमारे भारत में, वैसे तीस न्यूज को यह अपने उसके साथ जो है न्यू शोकेस जारी किया है तीस प्रकाशक के साथ दोस्तों। इस तीस प्रकाशक में कौन कौन से हैं, जैसे जैसे Hindu group, Indian Express, ABP Live, India TV, NDTV, Zee News, Amar Ujala, Deccan Herald, Punjab Kesari, the Telegraph India, इस तरह की बहुत सारी कंपनियां हैं, बहुत सारी एजेंसियां हैं, न्यूज एजेंसियां, जो कि इसके साथ शोकेस जारी किया है गूगल ने दोस्तों। याद रखेंगे। यहाँ पे बात हुआ है शोकेस का। शोकेस के बारे में समझ लेते हैं। शोकेस समाचार प्रकाशकों को उनकी सामग्री के लिए ऑनलाइन भुगतान कराता है और साझेदार प्रकाशकों को उपयोगकर्ताओं के लिए पे वाल्ड कहानियां तक सीमित पहुंच प्रदान करने की भी अनुमति देता है। शोकेस जो 700 से अधिक प्रकाशकों के साथ काम कर रहे 12 से अधिक देशों में लाइव है दोस्तों। गुणवत्तापूर्ण पत्रकारिता का समर्थन करने के लिए गूगल के वन बिलियन के निवेश, वन बिलियन डॉलर के निवेश का एक हिस्सा है दोस्तों। यहाँ पे बात हुआ है गूगल का, तो गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई। गूगल की स्थापना 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को हुआ था कैलिफोर्निया में, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। गूगल के संस्थापक दोस्तों हमने बहुत बार आपको बताया है, लैरी पेज और सर्गी ब्रिन है दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने विधान परिषद के गठन को मंजूरी दिया है दोस्तों? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, आपको यहाँ से सब कुछ हम बताने वाले हैं दोस्तों। यह कारनामा किया है पश्चिम बंगाल सरकार ने। अभी आपको पता है पश्चिम बंगाल सर, पश्चिम बंगाल में तीसरी बार ममता बनर्जी सीएम बनी है दोस्तों। आपको पता होना चाहिए विधान परिषद का गठन कैसे होता है दोस्तों, ये सारी बातें हम आपको बताते हैं। पहले यह बता देते हैं विधान परिषद कितने राज्यों में है दोस्तों। हमारे छह राज्यों में भी विधान परिषद है। कौन कौन से? कर्नाटक, महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। अगर पश्चिम बंगाल गठन कर लेता है तो ये सातवां हो जाएगा दोस्तों, याद रखेंगे। अभी इन्होंने गठन की बात किया है, अभी गठित नहीं किया है दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों अगर बात करें हम पश्चिम बंगाल के बारे में, तो पश्चिम बंगाल का जो कैपिटल है कोलकाता है। यहाँ के सीएम ममता बनर्जी जो तीसरी बार बनी है। यहाँ के गवर्नर जगदीप धनखड़ हैं दोस्तों। यहाँ पे सधाने ऐप लॉन्च हुआ था। सुंदरवन बुक्सा नेशनल पार्क यहीं पर स्थित है। सिंह लीला नेशनल पार्क भी यहीं पर स्थित है दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों। जल्दापारा दोस्तों यहाँ पर एक है दोस्तों महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोस्तों, रायगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोस्तों। यहाँ पर है मातिर स्वरिष्ठ योजना, यहीं पे शुरू हुआ था, याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे स्नेह पोरोस और एक प्रचोष्ठा योजना यहीं पे शुरू हुआ था दोस्तों। तो यहाँ पर राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2021 का आयोजन भी किया जाएगा, यह बात भी यहाँ पे किया गया था दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों सुंदरवन टाइगर रिजर्व है दोस्तों, सबसे बड़ा सोलर ट्री का भी यहीं पर निर्माण किया जा रहा है दोस्तों, जो दुर्गापुर में स्थित। दोस्तों यहाँ की लोकसभा सीट बयालीस, राज्यसभा सीट सोलह, विधानसभा सीट दो सौ पंचानवे है, याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों डायमंड हार्बर पश्चिम बंगाल के दक्षिणी 24 परगना जिले में स्थित एक पत्तन नगर है, यह भी याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों पश्चिम बंगाल और झारखंड के बीच एक भाग पड़ता है जिसे हम कहते हैं मालदा गैप, याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों हुगली नदी के मुहाने पर बुलचेरी द्वीप, जिसके उत्तर में काक द्वीप और पूरब में डलहौजी द्वीप भी स्थित है दोस्तों। इसी जगह का यह इतिहास है, आप जानते रहिए। दोस्तों यहाँ पे बात हुआ है विधान परिषद का। दोस्तों जिस राज्य में विधान परिषद और विधानसभा दोनों होते हैं उसे बोलते हैं द्विसदनात्मक। तो राज्य विधान परिषद राज्य विधानमंडल का उच्च सदन है दोस्तों। यह जो विधान परिषद का गठन होता है अनुच्छेद नंबर एक सौ उनहत्तर के तहत होता है, यह बात याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों हमने सारी बातें आपको बता दी, आप जरूर से जरूर इसे नोट करते हुए चलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में सीसीआई ने जीपीएल फाइनेंस को किस बैंक की एमएफ सहायक कंपनियों की बिक्री को मंजूरी दे दी है? तो यह बता देंगे। पहले आपको यह पता होना चाहिए सीसीआई का फुल फॉर्म क्या है। तो सीसीआई का फुल फॉर्म हो जाएगा दोस्तों competition commission of India, competition commission of India. और जीपीएल का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? जनरल पब्लिक लाइसेंस। और एमएफ का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो बता देंगे म्यूचुअल फंड दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे बात हुआ है सीसीआई ने एस बैंक, एस बैंक यानी सीसीआई ने जीपीएल फाइनेंस को एस बैंक की एमएफ सहायक कंपनियों की बिक्री की मंजूरी दी है, याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे एस बैंक की बात हुआ है तो एस बैंक का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में। एस बैंक के एमडी और सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार है दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण एशिया कप 2021 अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। एशिया कप 2021 किस देश में होने वाला था दोस्तों? तो बता देंगे यह श्रीलंका में होने वाला था दोस्तों। यहाँ पर श्रीलंका की बात हुआ है तो श्रीलंका के जो पीएम है महिंदा राजपक्षे, राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे, दोनों भाई हैं दोस्तों। यहाँ की राजधानी दो है, एक है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी है, एक है कोलंबो जो कि यहाँ की कॉमर्शियल कैपिटल दोस्तों। याद रखेंगे 4 फरवरी 1948 को यह आजाद हुआ था श्रीलंका दोस्तों। अभी हाल ही में यहाँ के इसारे परेरा ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है दोस्तों। यहाँ की प्रमुख नदी है महावेली गंगा दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में national gallery of modern art ने ऑडियो विजुअल गाइड पर ऐप लॉन्च किया है दोस्तों। National gallery of modern art की स्थापना कब हुई थी, आपसे यही सिंपल सा पूछा जा सकता है, तो आप बता देंगे 1954 में हुआ था दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं कल के क्वेश्चन जो आपने आंसर किया था बहुत अच्छे से सारे बच्चे ने आंसर किया था। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों, अगर आप अपने फैमिली बड़ा करते हैं तो आपके सारे क्लासेस लगा देंगे। जैसे रोहित जी कहते हैं हमें पॉलिटिक्स साइंस बहुत अच्छा लगता है, आपसे वादा करते हैं दोस्तों जैसे ही हमारी फैमिली बड़ी हुई हम सारे क्लासेस बिल्कुल फ्री में लगा देंगे। तो ये आपके ऊपर हम छोड़ते हैं ये जिम्मेदारी कि आप फैमिली को बड़ा करिए दोस्तों, जितना हो सके उतना शेयर करिए। हाल ही में किस देश ने अपना सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर सीमुर्ग बनाया है? तो ईरान ने बनाया है दोस्तों। आप ईरान के बारे में जितना जानते थे लिखे, बहुत सारे बच्चों ने लिखा, जैसे सुधीर जी ने, बहुत अच्छे कंपटीटर हैं, वह लिखते हैं दोस्तों। हाल ही में विश्व स्तर पर विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया गया? इसका राइट आंसर आप जरूर बताएंगे दोस्तों। आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका, मतलब कि क्वेश्चन जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, वह है दोस्तों प्रमुख फसल और उत्पादक देश। इसमें सारी बातें करेंगे। जैसे इलायची का सबसे बड़ा उत्पादक ग्वाटेमाला देश है, वेनिला का सबसे बड़ा उत्पादक इंडोनेशिया देश है, केसर का सबसे बड़ा उत्पादक ईरान है दोस्तों। केसर हमारे भारत में केवल और केवल जम्मू कश्मीर में होता है। काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक वियतनाम देश है, रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक थाईलैंड है, मकई का सबसे बड़ा उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका है, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक वियतनाम है। हमारे यहाँ काजू का सबसे बड़ा उत्पादक केरल राज्य है दोस्तों, याद रखेंगे। दालचीनी का सबसे बड़ा उत्पादक इंडोनेशिया है, लौंग का सबसे बड़ा उत्पादक इंडोनेशिया है, कोको का सबसे बड़ा उत्पादक कोटे डी आयर यानी कि आइवरी कोस्ट है दोस्तों। नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक इंडोनेशिया है, कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक ब्राजील है, खजूर का सबसे बड़ा उत्पादक मिस्र है, संतरे का सबसे बड़ा उत्पादक ब्राजील है, पिस्ता का सबसे बड़ा उत्पादक ईरान है, क्विनोआ का सबसे बड़ा उत्पादक बोलिविया है दोस्तों, स्ट्रॉबेरी का सबसे बड़ा उत्पादक चीन है, अखरोट का सबसे बड़ा उत्पादक चीन है, खुबानी का सबसे बड़ा उत्पादक तुर्की है दोस्तों, जो कि यूरोप का मरीज कहा जाता है। जैसे चीन को आज एशिया का मरीज मरीज कहा जाता है, उसी तरह तुर्की को भी यूरोप का मरीज कहा जाता है। बादाम का सबसे बड़ा उत्पादक अमेरिका है दोस्तों। अगर आप इस वीडियो से सहमत हैं दोस्तों, आपको अच्छी लगती है वीडियो, तो आप जरूर से जरूर फॉलो करिए दोस्तों। दोस्तों बारह बजे भी एक वीडियो आती है, जितनी वीडियो आती है चैनल पे दो तीन मिनट की होती है, इन्फॉर्मेटिव होती है दोस्तों, आप सब देखिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रेरक होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा।